भाइयों की हाल चाल। गर्मियों में हमको अच्छा और फ्रेश दिखना कितना डिफिकल्ट होता है ये तो आप सभी को पता ही होगा, क्योंकि गर्मियों में हम कई सारी प्रॉब्लम के साथ गुजरते हैं, जैसे सन की हीट, सन की हार्मफुल रेज, जिनसे हमारी स्किन डैमेज हो सकती है और हमारी हेयर ग्रोथ डिक्रीज हो सकती है। और एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम जो कि पसीना आना होता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में एक बहुत ही बैड स्मेल होती है, जिससे हमको बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील होता है। तो इन सब से बचने के लिए मैं इस वीडियो में आपको 5 टिप्स बताने वाला हूं। अगर आप इनको फॉलो करते हो तो आप इन सभी प्रॉब्लम से इन सीजन दूर रहने वाले हो और आप बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल भी फील करोगे और दूसरे लोगों को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव भी लगोगे। तो वीडियो में बने रहें। अगर आप इन 5 टिप्स में से किसी भी टिप्स को मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो को लास्ट तक देखना। Tip number 1, wear cotton cloth. अगर आपको गर्मियों में कंफर्टेबल रहना है तो इसमें आपके कपड़ों का मेजर रोल होता है। अगर आप गर्मियों में ऐसे कपड़े पहनते हो जो आपके लिए सही नहीं है, जैसे डेनिम शर्ट, जीन्स, इन कपड़ों में हमको बहुत ही ज़्यादा गर्मी लगती है और बहुत ही ज़्यादा पसीना आता है, जिसकी वजह से हम बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल रहते हैं। तो इन सब से बचने के लिए आपको प्योर कॉटन के कपड़े ही पहनने हैं, जैसे कि शर्ट, टी शर्ट, चीनो पैंट्स पहनने हैं, चीनो शॉर्ट्स पहनने हैं। ये आइटम और कपड़ों के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं, जो हमको गर्मियों में बहुत ही कम गर्मी लगने देते हैं। तो आपको इस बार प्योर कॉटन के ही कपड़ों को पहनना है, जिसकी वजह से हमको गर्मी भी कम लगती है और हम जिसकी वजह से हम फ्रेश फील करते हैं। Tip number 2, oil and face solution. जी भाई देखो, गर्मियों का मौसम है तो बार बार पसीना तो आएगा ही और उसकी वजह से आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स के साथ गुजरना पड़ेगा और उसकी वजह से आपके फेस पर भी पसीना आएगा जो कि काफ़ी ग्रीसी से भी लगेगा। तो पसीने को आप अपने शर्ट या रुमाल से ना पूछें। इस बार आप एक छोटा सा फेस वाइप का पैकेट लें। ट्रस्ट मी, ये 100% सेफ है और फेस को बहुत ही अच्छे से साफ भी कर देता है और ये सुपर अफोर्डेबल भी है। इसको आप आराम से अपने स्कूल, कॉलेज, ट्यूशन में भी ले जा सकते हो। जब आप स्कूल, कॉलेज या ट्यूशन जाते हो तो नॉर्मल सी बात है, आपको पसीना तो आएगा ही, तो आप फेस वॉश तो नहीं कर सकते, तो आप इस फेस वाइप का यूज कर सकते हो। आप अपने शर्ट या रुमाल से फेस को ना पूछें, क्योंकि जिससे हम अपने हैंड को क्लीन करते हैं उससे हम अपने फेस को क्लीन नहीं कर सकते। इस बार आप अपने लिए एक फेस वाइप खरीद लें। Tip number 3, remove your body hair. गर्मियों में जो सबसे ज़्यादा हमको इरिटेट करता है वो है पसीना। ये प्रॉब्लम हम लोग सभी फेस करते हैं, जिसकी वजह से हम बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल भी फील करते हैं और फ्रेश नहीं रहते। वैसे तो ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, जिससे आप बचने के लिए ये सब कर सकते हो। आप अपने अंडर आर्म्स एंड चेस्ट और बॉडी के जितने भी पार्ट होते हैं जहां बाल ज़्यादा आते हैं, तो आप उनको क्लीन कर सकते हैं। इससे आपकी बहुत ही ज़्यादा मदद होगी, आपको पसीना कम आए और आप पहले से ज़्यादा कंफर्टेबल भी फील करोगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा पसीना आता है तो आप ये कर सकते हो, जब भी आप टी शर्ट या शर्ट पहने तो आप अपने भीतर वेस्ट पहन लें, ये आपकी पसीने की प्रॉब्लम को कम कर देगा और इन समर सीजन्स में आपको बहुत ही ज़्यादा फ्रेश भी रखेगा।
Tip number four, proper summer hair style tips. जी भाई, स्पेशली समर्स में आपको बालों को बहुत ही केयरफुली रखना होता है। आपके बाल आपके फोरहेड पर नहीं गिरने चाहिए। स्वेट और डर्ट की वजह से आपके फोरहेड पर पिंपल्स हो सकते हैं। तो इसके लिए बेस्ट सॉल्यूशन ये है कि आप शॉर्टर या मीडियम लेंथ की हेयर स्टाइल रखें, स्पेशली Summer सीजन्स के लिए। आप जो भी हेयर स्टाइल रखोगे उसके साइड शॉर्टर या फेड होनी चाहिए। आप फेड करवा सकते हो ताकि आपका हेड और भी ज़्यादा कूल लगे और स्टाइलिश भी लगे। इस सीज़न में आप कैसे कूल लग सकते हो, मैं ट्रेंडिंग हेयर स्टाइल्स के ऊपर वीडियो लेके आने वाला हूं, तो उस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इसके अलावा आप अपने फोरहेड को सन की यूवी रेज से भी प्रोटेक्ट करना, क्योंकि सन की हार्मफुल रेज आपके हेयर लेंथ को बहुत ही ज़्यादा डिक्रीज कर सकती है और आपके फोरहेड को बहुत ही ज़्यादा ड्राई और डैमेज कर सकती है। तो आप इससे बचने के लिए जब भी आप घर से बाहर निकलें तो अपने सर पर कैप या हेलमेट का यूज़ करें जो आपको हार्मफुल रेज से प्रोटेक्ट करेगा, जिससे आप बहुत ज़्यादा कूल भी रहोगे। Tip number five, use antibacterial soap और बॉडी वॉश। भाई गर्मियों में पसीना आने की वजह से हम सभी या कई भाइयों को बहुत ही गंदी स्मेल आने लगती है, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा एम्बैरेस्ड फील भी करते हैं। ये हमारे ज़्यादा पसीना आने की वजह से होता है। तो जिन भाइयों को ऐसी बैड स्मेल आती है तो आपके लिए ये करना चाहिए। भाई आप जब भी नहाने के लिए जाओ तो आपको एंटीबैक्टीरियल सोप या बॉडी वॉश का यूज़ करना है। आप किसी भी एंटीबैक्टीरियल सोप या बॉडी वॉश को ले सकते हो, जिससे आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी, बैड स्मेल नहीं आएगी। एंटीबैक्टीरियल सोप या बॉडी वॉश आपकी बॉडी से स्वेट और ऑडर बैक्टीरिया को किल कर देता है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी भी काफ़ी क्लीन रहती है और बॉडी से अच्छी स्मेल भी आती है, जिससे आप बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल रहते हो। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट कर देना, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना। अगली वीडियो ट्रेंडिंग हेयर स्टाइल पर आने वाली है, उसको देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक।